So hi guys, BTC right now looking a little bit unstable. BTC दो तीन बार नीचे गया और लगभग 62,000 डॉलर्स के आसपास गया और दोबारा 65 के करीब गया, दोबारा गिरता हुआ दिखाई दिया। मार्केट जिसकी वजह से अनस्टेबल हो रही है, वॉलेटाइल हो रही है, ऑल्ट कॉइन अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहे। अभी हमारा next step क्या होना चाहिए, हमारे को क्या पैनिक के अंदर सब कुछ बेच देना चाहिए, क्या करना चाहिए हमारे को, उसके ऊपर आज हम बात करने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं ये वाली। साथ ही साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग क्या होनी चाहिए हमारी एग्जिट स्ट्रेटेजी, because मैं मानता हूं ट्रेडिंग के अंदर जितना इंपॉर्टेंट है प्रॉफिट बनाना ट्रेडिंग करके, उससे कई गुना ज्यादा इंपॉर्टेंट है प्रॉफिट को बुक करना। होता क्या है, हम जब भी मार्केट के अंदर घुसते हैं हमें बहुत अच्छा प्रॉफिट हो चुका होता है, देन इमोशंस एंड ग्रीड इतना टेक ओवर कर लेते हैं हमारे ऊपर कि हम कहते हैं नहीं यार हमने टारगेट दो डॉलर लगाया था, ये तीन डॉलर हो गया, नहीं अब तो ये दस जाएगा, और हम अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाते। और एट द एंड रहता क्या है हमारे हाथ में, हमारा प्रॉफिट भी चला जाता है और हमारे पैसे में से भी हमारे को लॉस होना शुरू हो जाता है। तो what should be the exit strategy अगर मार्केट के अंदर बहुत बड़ा कोई मूवमेंट आता है, डंप होता है मार्केट के अंदर, बीटीसी नीचे जाता है, जो कि अगर हिस्ट्री के अकॉर्डिंगली अगर हम चले तो अगर वो नीचे जाता है तो हमारे को क्या एक्शन लेना चाहिए, हमें उसके लिए पहले ही प्रिपेयर कर लेना चाहिए। मेरा एम हर साल हर बार ऐसी वीडियोस के साथ वार्निंग करने का हमेशा ये रहता है कि लोगों को पहले ही वार्न कर दिया जाए। मई 19 का डंप हमने करीबन करीबन 5 मई को ही अनाउंस कर दिया था कि कैसे एग्जिट करना है, क्या कर सकते हो आप। और अभी मैं मार्केट से एग्जिट हो रहा हूं, मैं अब यूएसडीटी में आ रहा हूं। बहुत लोग बचे थे उसके बाद, तो मैं भी चाहता हूं, बहुत प्रॉफिट भी बनाया है तो प्रॉफिट को बुक भी करना जरूरी है। तो ऑडियंस को थोड़ा सा सतर्क करना मैं मानता हूं बहुत ज्यादा जरूरत है उसकी, बिकॉज ग्रीड एंड इमोशंस लोग कंट्रोल नहीं कर पाते और हम इस फील्ड के अंदर सात आठ साल हो गए हमारे को। तो मैं चाहूंगा आपको अपनी काफी सारी चीजों को शेयर करना और मैं क्या स्ट्रेटेजी के ऊपर वर्क करूंगा, आप भी उसको फिर यूज कर सकते हो ताकि आप सेफ साइड रहो और प्रॉफिट भी बुक कर लो। अभी चलेंगे सीधा कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और इस स्क्रीन के ऊपर दोबारा वापस आने की कोशिश करूंगा और, और कुछ डिस्कशन करने की कोशिश करूंगा अबाउट एग्जिट स्ट्रेटेजी। आप लोगों से सिर्फ रिक्वेस्ट है, वीडियो को बहुत सारे लाइक करो। आप लोग जब लाइक करते हो मैं इतना मोटिवेट होता हूं, मेरे को कोई भी काम होता है मैं उसको छोड़ देता हूं और आप लोगों के लिए ऑफिस आता हूं वीडियो बनाने के लिए। तो मेक श्योर वीडियो को लाइक करो, अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में जरूर डालो, क्या लगता है आपको मार्केट का क्या सीन हो सकता है, क्या सिनेरियोज हो सकते हैं, उसके बारे में कमेंट बॉक्स में डालो। अपने दोस्तों के साथ हमारे चैनल को शेयर करो ताकि वो भी क्रिप्टो करेंसी के बारे में जान पाए, जुड़ पाए और एक अच्छा प्रॉफिट भी ले पाए। चलते हैं सीधा कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और डिटेल में जानते हैं क्या कुछ हो रहा है, क्या कुछ आपको स्टेप लेना चाहिए। तो फ्रेंड राइट नाउ अगर हम बात करें, बीटीसी चल रहा है sixty three thousand eight hundred ninety dollars. आज वीडियो में अभी बज, आ, आज की डेट है ट्वेल्थ ऑफ नवंबर। मैं अगर आज की बात करूं तो मेरे को फ़िलहाल मैं बहुत कुछ हिस्ट्री से कंपेयर कर रहा हूं, फंडामेंटली अगर चल रहा हूं, मार्केट के सिनेरियोज एंड न्यूज़ अकॉर्डिंग चल रहा हूं, तो उसके अकॉर्डिंग मैं कहूँगा मार्केट के अंदर अभी कुछ भी वरी करने की ज़रूरत नहीं है। मार्केट ने थोड़ी सी ना के बराबर करेक्शन है, बिकॉज बीटीसी इतना ज़्यादा पंप हो गया है, इतना ज़्यादा ऊपर जा चुका है कि उसके पास space to go down right now is pretty high, यानी कि वो इतना ऊपर जा चुका है कि अगर वो नीचे आए तो उसके पास वो नीचे आने का स्पेस बहुत ज़्यादा है, और वो अगर अर्जेंटली, अगर आप कह सकते हैं बहुत स्पीड पे अगर वो गिरता है किसी भी दिन किसी भी मूवमेंट पे, तो मार्केट को इम्पैक्ट भी बुरी तरह ज़रूर करेगा वो चीज़। लेकिन अभी की मैं बात करूं तो नवंबर, और मैं हिस्ट्री से कंपेयर करूं तो नवंबर का मंथ हर साल हॉल्विंग पीरियड के बाद हर साल 2013 और 2017 की साइकिल के अंदर अमेजिंग से भी ऊपर रहा है, और अभी तक chart accordingly exact same pattern को फॉलो कर रहे हैं जो कि हुआ था 2013 में, 2017 में, वही पैटर्न फिलहाल फॉलो हो रहा है। तो अभी जो अगर क्वेश्चन है मार्केट का कि अभी हमें क्या पैनिक हो जाना चाहिए, बीटीसी अनस्टेबल लग रहा है, बीटीसी नीचे गिरता हुआ दिखाई दे रहा है, I do believe sixty thousand dollars को अगर बीटीसी अभी ब्रेक नहीं करता तब तक कोई पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। सेकंड चीज़ ऐड ऑन करना चाहूँगा, मार्केट में अगर नेगेटिव न्यूज़ कोई नहीं देखने को सुनाई दे रही तो भी बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज मार्केट में ट्रेंड रिवर्सल यूजुअली तभी होता है जब मार्केट में एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी नेगेटिव न्यूज़ आनी स्टार्ट हो जाती है और एक फड क्रिएट होता है जिसकी वजह से सडन फॉल होता है। For example Elon Musk declare कर दे something bad against crypto currency, एकदम झटके से मार्केट के अंदर नेगेटिव हो जाएगा और मार्केट के अंदर क्रैश आना स्टार्ट हो सकता है। लेकिन यहीं पे एलॉन मस्क अगर कुछ पॉजिटिव बोल दे तो यहाँ से आपको एक ज़बरदस्त ग्रीन कैंडल दिखाई दे सकती है। और अभी अगर मैं बात करूं तो बीटीसी एग्जैक्ट अगर मैं वीकली चार्ट को ओपन अप करूं तो वीक के अकॉर्डिंगली अगर आप देखेंगे every week it is going exactly the same. अगर आप 2013-17 का प्लान चार्ट खोलोगे तो it is exactly going as planned of 2013 and 17। So यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो बात थी वो मेन है, अभी वरी होने की जरूरत है तो वो है नहीं, उसका आंसर है नहीं। जब तक बीटीसी ब्रेक नहीं करता sixty thousand dollars you should not worry at all right now. और अगर बीटीसी यहाँ पे एक हफ्ता और स्टेबल हो गया, जो कि मैं I doubt, really doubt on that, तो यहाँ पे ऑल्ट कॉइन के अंदर ज़बरदस्त रैली भी देखने को मिल सकती है। लेकिन अब हम बात करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जो कि है हमारी एग्जिट स्ट्रैटेजी की। हर साल 2013 का चार्ट हो चाहे 2017 का चार्ट हो, दिसंबर की फर्स्ट वीक के आसपास हमारे को बहुत बड़ी रेड कैंडल, जैसे कि अगर मैं बात करूं बीस हज़ार डॉलर से स्ट्रेट अवे ग्यारह हज़ार डॉलर, यानी कि लगभग 50% का फॉल एक ही कैंडल के अंदर एक ही हफ्ते में दिखा था। उसके बाद और नीचे जाता रहा और उसके बाद तो उसने बॉटम क्रिएट किया नियर अबाउट थ्री थाउजेंड डॉलर का, जो कि सबको पता ही है।
बीटीसी ने बहुत ज़बरदस्त करेक्शन ली थी। अगर मैं वही चार्ट को फॉलो करूं 2013 के अंदर, तो 2013 के अंदर भी वही फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर के आसपास हमारे को करेक्शन देखने को मिली ज़बरदस्त वाली। 1200 डॉलर के आसपास से सीधा गया बीटीसी 500 डॉलर के आसपास, यानी कि 50% का फॉल देखने को मिला। अब यहाँ पे ये चार हफ्ते जो थे ये बहुत अच्छे रहे थे, चाहे 2013 की बात हो नवंबर की, चाहे 2017 की बात हो, और उससे पहले अक्टूबर का मंथ भी एग्जैक्टली सेम पैटर्न में 2021 में भी फॉलो हुआ। तो मैं कहूँगा यहाँ पे मार्केट इस वक्त काफ़ी मैच्योर है, लेकिन I do still believe कि हमारे को जो प्रीवियस चार्ट दिखा रहे हैं, जो कि हिस्ट्री दिखा रही है, उसको इस बार नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। और एक सेंस ऑफ आप कह सकते हो एक अर्जेंसी टाइप की अपने मन में रखना चाहिए कि अगर मार्केट में ऐसा हो जाए तो I should be pretty much prepared, हमारे को लॉस ना हो मार्केट के उस सिनेरियो से, उससे बचना कैसे है मैं उसकी अब बात करने वाला हूं आप लोगों से। Because मैं कहूँगा, लोग कहते हैं सर पिछले साल ऐसा हुआ था, ज़रूरी नहीं है कि इस साल वैसा होगा। तो 2013 में जो हुआ वैसा ही 2017 में हुआ और 2021 में भी बिल्कुल वैसा ही अभी तक पैटर्न चलता आ रहा है। तो 2017 और 13 के अंदर जब बीटीसी दिसंबर के मंथ में गिरा था, तो अगर वो ही पैटर्न फॉलो होता है तो हमें उससे एक आ, कहते हैं प्रेरणा लेनी चाहिए, उससे हमारे को एक माइंड के अंदर एक पॉइंट डाल लेना चाहिए कि मार्केट इस महीने में गिर सकती है। अगर नहीं गिरती तो नो वरी एट ऑल, क्योंकि हम उसके बाद दोबारा पोजीशन आकर दोबारा ट्रेडिंग कर सकते हैं। लेकिन जो पैटर्न अभी तक चल रहे हैं एग्जैक्ट वैसा ही क्रिप्टो के अंदर हो रहा है। अगर हम बात करें तो सितंबर का महीना अगर हम बात करें तो वो बहुत गंदा जाता है क्रिप्टो में, तो वो लगातार हर साल जाता है, इस साल भी गंदा गया। तो अगर वही पैटर्न को हम फॉलो कर रहे हैं तो उसी पैटर्न को फॉलो मैं कहूँगा करना चाहिए। यानी कि अगर दिसंबर के अंदर गिर रही है मार्केट तो हमारे को उससे कुछ सीख लेनी चाहिए और उससे पहले ही उसके लिए प्रिपेयर होना चाहिए। चलेंगे दोबारा से प्रॉपर स्क्रीन के ऊपर, क्योंकि मैं आपको कुछ मैसेजेस देना चाहता हूँ क्या स्ट्रेटजी को मैं अप्लाई करने वाला हूँ ताकि आप लोग उसका सही तरीके से एडवांटेज उठा पाए। हाँ तो फ्रेंड, जैसे अभी तक हमने चार्ट में देखा 2013, 2017 जो कुछ हुआ वैसा फॉलो करा जा रहा है हॉल्विंग ईयर के बाद 2021 में भी। तो अगर हमने सारा पैटर्न देखा पूरे साल का सेम मैच हो रहा है, तो 2017 और 13 के अकॉर्डिंग दिसंबर का महीना बिटकॉइन के लिए अच्छा नहीं रहा है। वहां पे हमारे को क्रैश देखने को मिला है, not a dump, it is it was a crash, जहां पे 50-50% का क्रैश हुआ है। तो अगर मार्केट हमारे को इंडिकेट कर रही है कि ऐसा हो सकता है तो why not prepare for it. उसके अंदर होगा क्या, मैक्सिमम टू मैक्सिमम हम दिसंबर महीने का प्रॉफिट शायद थोड़ा कम कमा पाएंगे, सिर्फ इस इससे ऊपर हमारा कुछ नहीं होगा। तो मैं जो एग्जिट स्ट्रेटजी बना रहा हूं उसके अंदर मैं कह रहा हूं, अगर चार्ट कह रहे हैं पहले भी यही हुआ है, अगर हिस्ट्री कह रही है, फंडामेंटली कह रहा है, पहले यही हुआ है, मार्केट इस वक्त बहुत मैच्योर है, लेकिन स्टिल जो कुछ सितंबर में हो रहा था हर साल वो इस साल भी हुआ। मार्केट में डंप आया, चाहे मार्केट जितनी मर्जी मैच्योर थी। तो उसके बाद अक्टूबर अच्छा गया, नवंबर अच्छा गया, जैसे कि हर साल जाता है, चाहे मार्केट मैच्योर थी कि नहीं थी। तो वैसे ही अगर दिसंबर में हुआ, मार्केट अगर क्रैश हुई, तो I will say मैं 30 नवंबर के आसपास मेरी स्ट्रेटेजी रहेगी, मैं 75% या 50% से बीच में, 50 से 75% के बीच में मैं यूएसडीटी में आना पसंद करूंगा। Because हो सकता है बीटीसी नवंबर की जो रैलीज जो कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं इन तीन वीक्स की के अंदर एक लाख डॉलर तक शायद छू जाए। अगर वो छू जाता है तो वहां से हो सकता है, मैं कहूंगा शायद थर्टीएथ ऑफ नवंबर को, शायद ये बात जो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं रियलिटी बन जाए। थर्टीएथ ऑफ नवंबर को हो सकता है बीटीसी लगभग एक लाख डॉलर छुए या फर्स्ट ऑफ दिसंबर को छुए, और उसके बाद वहीं से मार्केट के अंदर एक जबरदस्त करेक्शन हो और बीटीसी के अंदर बीस तीस हजार डॉलर का भी ड्रॉप देखने को मिले। यानी कि अगर एक लाख डॉलर छूता है बीटीसी, सीधा सत्तर हजार आ जाता है, that is thirty percent fall, लेकिन उसके अंदर मार्केट जबरदस्त क्रैश होगी। तो why not we start at thirty of November, जो कि हर बार हिस्ट्री कह रही है कि तीस ऑफ नवंबर को मैं एग्जिट कर दूं, पचास से सत्तर पचहत्तर परसेंट मैं यूएसडीटी में आ जाऊं, रिमेनिंग ट्वेंटी फाइव परसेंट को मैं लॉन्ग टर्म विजन कॉइन के साथ लगा दूं, just like dot, just like, uh, link, like FTT coin, like BNB coin, जो हमारी एसआईपी स्ट्रेटजी थी मेरे बोर्ड पे इस वक्त सामने भी लिखी हुई है, वो सारे कॉइन्स को मैं क्यों ना उनके ऊपर दोबारा से इन्वेस्ट कर दूं twenty five percent of amount and seventy five percent मैं एग्जिट हो जाऊं यूएसडीटी में। Now I will start to watch the market in full month of December. पूरे दिसंबर के महीने में मैं वॉच करूंगा मार्केट को। अगर वहां से फॉर एग्जांपल के तौर पे बीटीसी जाता है थर्टी नवंबर को सेवेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स, मैं अप्रॉक्स आइडिया ले रहा हूं, अगर वो अपना ऑल टाइम हाई क्रिएट करता है और वहां से बीटीसी, अ, और ऊपर जाना शुरू हो जाता है, तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, because now you have only missed, only missed little bit more profit. आपने अपना प्रॉफिट बुक किया है। No one in the market, no one in the market, इस लाइन को मार्क कर लो, no one in the market can sell at the top and buy at the bottom. तो आप अगर प्रिपेयर कर रहे हो अपने आप को, हो सकता है, हो सकता है कि वो आपको बहुत बड़े लॉस से बचा ले। तो अगर उसके बाद मार्केट ऊपर चली जाती है, you are missing only little bit profit. उसके बाद हम मार्केट का सिनेरियोज देखेंगे, मार्केट की कंडीशंस देखेंगे, उसके बाद शायद फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी या उसके आसपास हम नई एंट्रीज लेने स्टार्ट करेंगे। अगर market is still looking really well, we might miss only one month of trading एग्रेसिवली, मैं कहूंगा हम एग्रेसिव ट्रेडिंग दिसंबर के अंदर बंद कर देंगे। हम सिर्फ और सिर्फ इवेंट बेस्ड, न्यूज बेस्ड और ट्रेंड बेस्ड ट्रेडिंग करेंगे दिसंबर महीने के अंदर। यानी कि फॉर एग्जांपल कोई कॉइन है, for example D race, for example Polkar, for example any other coin जिसकी कोई बहुत बड़ी न्यूज मार्केट में आई और हम उसी टाइम उसको बाय कर लेंगे। उसका बहुत बड़ा कोई इवेंट है, मेन नेट है, टेस्ट नेट है, तो हम उस न्यूज के ऊपर अपना पैसा इन्वेस्ट करेंगे, बिकॉज न्यूज के ऊपर चाहे मार्केट गिरे चाहे बढ़े, most of the time coins do perform really well. Example Loopring, जो कि अभी अभी उसने जबरदस्त परफॉर्म किया। तो अगर मार्केट दिसंबर के पैटर्न को फॉलो करती है तो हम ऑलरेडी प्रिपेयर है तीस नवंबर को पचास सत्तर पचहत्तर परसेंट एग्जिट करने के लिए यूएसडीटी में, पच्चीस तीस परसेंट हम लॉन्ग टर्म कॉइन्स के अंदर लगाने के लिए हम ऑलरेडी प्रिपेयर्ड होंगे। मार्केट वहां से गिर जाती है तो अपनी तो बल्ले बल्ले, क्योंकि हम तो निकल चुके हैं प्रॉफिट के अंदर। अब हम डिप एंट्रीज लेंगे, अब हम अपनी एसआईपी स्ट्रेटजीज लगानी शुरू कर देंगे। और अगर वहां से मार्केट बढ़ जाती है, we are just missing little bit of profit. हम एग्रेसिव ट्रेडिंग जो रोज करते हैं उसको थोड़ा देखेंगे दिसंबर के अंदर, बिकॉज अगर वो वार्निंग का महीना है तो उस वार्निंग के महीने को थोड़ा सा देख क्यों ना लिया जाए, क्यों उसके ऊपर हमारे को अपने इमोशंस को बिना कंट्रोल किए हुए हम क्यों उसके ऊपर भी ट्रेडिंग करते हुए जाए, जब हमारे को पता है शायद इस महीने कुछ हो सकता है। यस, होगा नहीं होगा, no one knows, but we are preparing for the worst, we are preparing so that we can book our profits, क्योंकि बुकिंग प्रॉफिट से इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं है। अगर आज आपने एक लाख को दस लाख में कन्वर्ट कर लिया है, दिसंबर के फॉल के अंदर वो दस लाख दोबारा दो लाख रह जाए तो वो इतने साल इतना महीना जो आपने ट्रेडिंग करी उसका क्या बेनिफिट, क्या फायदा। तो मेरा छोटी सी वार्निंग यही है। मैं कुछ मैसेज पढ़ना चाहूंगा, शायद मैंने कुछ लिखा हो, कोई मिस ना कर दिया हो बात करने को आपको। तो मैंने, मेरे को लगता है सारी बातें बोल दी है। दिसंबर महीने के अंदर हमारे को मेनली ट्रेडिंग करनी है इवेंट बेस्ड, न्यूज बेस्ड और ट्रेंड के अकॉर्डिंग। कोई आपको तभी मैं बोलता हूं सारे चैनल्स को फॉलो कर लो, न्यूज आए पकड़ लो और बेनिफिट उठाओ, प्रॉफिट उठाओ और पैसा कमाओ। अल्तूरा की कल हमने सिर्फ आपको कीज के बारे में बताया, वो कीज ही आज फोर टाइम्स हो चुकी है। तो अगर आपने कल दस हजार डॉलर लगाए होते उसके ऊपर और की बाय कर ली होती, कुछ भी ना किया होता, लूट बॉक्स ओपन भी ना किया होता, तो भी आज आप चालीस हजार डॉलर की उनको बेच सकते थे। It is following the trend, it is following the opportunity. Opportunity का फायदा उठाओ, दैट्स इट। शायद वीडियो लंबी हो गई हो, लेकिन मैं मैसेज कन्वे करना चाहता था। हर सीजन कोशिश करता हूं ऐसी एक वीडियो बन जाए जिसके अंदर कि लोग लॉस से पहले ही सतर्क हो जाए, वेट कर ले। अब मैं आपको बता रहा हूं, हो सकता है नवंबर में आप एग्जिट कर दो और बीटीसी पचहत्तर की जगह डेढ़ लाख डॉलर लग जाए, तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। You have book the profit. आपने एंट्री ली थी तीस हजार डॉलर में, पचहत्तर हजार पे आप एग्जिट कर रहे हो, और अब आपका एम होगा नंबर ऑफ बिटकॉइन को बढ़ाना है ऑल्ट कॉइन के साथ। वो हम करेंगे दिसंबर के अंदर भी, जनवरी के अंदर भी, फरवरी के अंदर भी। लेकिन ये परेशान होना यार, मैं यार बिटकॉइन और होल्ड करता तो इतना हो जाता, इतना हो जाता, इतना हो जाता। That is not how the trading should be done. तो मेरा एडवाइस यही रहेगी, मैं ये नहीं कह रहा आप बीटीसी बेच दो, I am not saying that, but I am saying start to book profit. पचास परसेंट बेच दो है ना उस टाइम के ऊपर, थोड़ा सा और बढ़ जाए, दिसंबर मंथ निकल जाए, फिर दोबारा से एक नई स्ट्रेटजी बनाएंगे, उसके ऊपर काम करेंगे। विगरस ट्रेडिंग, एग्रेसिव ट्रेडिंग हमारे को जरूर बंद करनी चाहिए, that is for sure. Blind trading जो हम कर रहे हैं फिलहाल वो हमारे को बंद करनी चाहिए, that is for sure. Event base के ऊपर ही हमारे को काम फिलहाल करना चाहिए दिसंबर महीने के अंदर। नवंबर के महीने में जो अभी हो रहा है, बीटीसी चल रहा है sixty three thousand six hundred dollars के आसपास। अभी इतनी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है जब तक बीटीसी साठ हजार डॉलर को नहीं तोड़ देता, वो भी एट अ स्पीड। तो दैट्स इट फॉर टुडे। उम्मीद करता हूं आज का जो मैसेज मैं आपको देना चाहता था वो आप तक पहुंच गया होगा और ये आपको हेल्प करेगा इस साल भी, जैसे इसने 2017 में भी लोगों की हेल्प करी थी, इनफैक्ट 2021 के मई के अंदर भी लोगों की हेल्प करी थी। तो आई डू होप कि इस बार भी हम लोग एक अच्छी स्ट्रेटजी के साथ पहले ही प्रिपेयर्ड होंगे। दैट्स इट, आज के लिए इतना ही। वीडियो को आपने लाइक कर दिया हो, अपना ओपिनियन जरूर कमेंट बॉक्स में डालना। Do like the video. That's it, आज के लिए इतना ही। Till then bye bye, take care and have fun.